नमस्कार, स्वागत है आप सभी का YT Education और Educationkey86 में। और रुख करते हैं बिहार की तरफ। आज सुबह से ही BPSC का खबर जो है ना, खबरों में है और गर्म माहौल किए हुए हैं, क्योंकि सुबह में एक न्यूज़ अपडेट दिया गया था BPSC परीक्षा को लेकर के उसके एग्जाम जो है अब जनवरी जा सकते हैं, मतलब कि नोटिफिकेशन आने में काफ़ी देर हो सकती है। और एक लॉलीपॉप थमा दिया गया था कि ये 200 के बदले जो है 222 पद तो आए हैं, लेकिन उसके बदले 700 पद होने की संभावनाएं हैं। एक ऐसा लॉलीपॉप भी थमाया गया था उस न्यूज़ में। और अब यहाँ पे एक न्यूज़ आ गया शाम होते होते कि BPSC परीक्षा से जो भी जुड़ी बातें हैं, जो खबरें आ रही हैं, ये समाधान है उन छात्रों के लिए जो छात्र मेधावी हैं, यहाँ पे वो अपनी परीक्षा अपने यहाँ दम पर निकालना चाहते हैं, तो उनके लिए अपडेट दिया जा रहा है, ऐसा चेयरपर्सन का कहना है। हम उनके लिए काम कर रहे हैं, जो छात्र मेहनत करते हैं उनके लिए ये बदलाव किए जा रहे हैं। तो अब बदलाव क्या किया जा रहा है इस पे विचारणीय है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे अब हमारा उठता है कि क्या परीक्षा पैटर्न में बदलाव जो हो रहा है उसमें 200 प्रश्नों के मार्क्स पूछे जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आयोग का कहना है, आयोग नहीं चेयरमैन का कहना है, यहाँ पे जो अतुल प्रसाद जी हैं उनका कहना है महोदय का कि हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, लेकिन जो प्रश्न कठिन होगा वो प्रश्न की संख्या बढ़ाई जाएगी। अब कितना बढ़ाया जाएगा, 2 मार्क्स किया जाएगा, 2.5 मार्क्स किया जाएगा या 3 मार्क्स किया जाएगा, ये नहीं कहा उन्होंने। तो पहली चीज़ तो मैं महोदय आपसे यही कहना चाहूँगा अपने चैनल के माध्यम से कि अगर आप इस पे विचार करते हैं या कोई भी नियम सोचते हैं तो आप ऑफिशियली लेकर आएँ। आप न्यूज़ मीडिया के माध्यम से आते हैं, सारी चीज़ें बताते हैं, अच्छी बात है, लेकिन इसको आप पहले ऑफिशियली इसको लागू कर लें, है ना, एक नोटिफिकेशन जारी कर दें कि ऐसा हम बदलाव कर रहे हैं, और फिर न्यूज़ में बताएं, न्यूज़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिए, फिर बताइए सारी चीज़ों को, तो शायद सभी को विश्वास भी होगा। आज इस न्यूज़ मीडिया के माध्यम से कुछ और बोल देते हैं और बाद में कुछ होता नहीं है, और फिर बाद में आपको आंदोलन का सामना करना पड़ता है छात्रों का, और फिर मुख्यमंत्री की बातें सुनकर आपको पीछे हटना पड़ता है। तो अपने जो पद हैं, पद को थोड़ा सा गंभीरता से लीजिए कि यहाँ पे जिस पद पे हैं, जो बातें आप बोल रहे हैं उस पे आप अड़े रहें, है ना। तो यहाँ पे इन्होंने ये बात कही है कि भाई 200 प्रश्न के मार्क्स होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, इस पर डिसाइड नहीं किया गया, लेकिन क्वेश्चन नंबर जो है, मार्क्स जो आपका एक ही नंबर का होगा और 150 प्रश्न ही होंगे, इसमें कोई फेरबदल नहीं होगा, लेकिन जो प्रश्न कठिन होगा उसमें मार्क्स आपको ज़्यादा मिल सकते हैं, ऐसा अतुल प्रसाद जी का कहना है। तो अब दूसरा सवाल पूछा गया यहाँ पे कि निगेटिव मार्किंग को लेकर कि क्या अब निगेटिव मार्किंग भी लागू होगा, तो इन्होंने कहा कि बिल्कुल ऐसे मेधावी छात्र होते हैं जो कि तुक्का मारने वालों की कंपैरिजन में अगर उनका बात कहा गया है कि तुक्का मारने वाले ज़्यादा चले जा रहे हैं मेंस में, तो उसके लिए निगेटिव मार्किंग ला रहे हैं। तो महोदय, मैं आपसे फिर यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगा कि तुक्का मारने वाले कभी नहीं जाते हैं, कभी नहीं पहुँच सकते हैं मेंस में, क्योंकि डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं और डेढ़ सौ प्रश्न के साथ खेलना आसान नहीं है। डेढ़ सौ प्रश्न में से वो मैक्सिमम अगर मैक्सिमम टू मैक्सिमम अगर जा सकते हैं तो पचास मार्क्स लेकर आ सकते हैं, पचास मार्क्स का क्वेश्चन तुक्का मार सकते हैं, लेकिन डेढ़ सौ में वो डेढ़ सौ प्रश्न तुक्का नहीं मार सकते हैं। फिर भी चलिए, आपने निगेटिव मार्किंग की बात की है, अच्छी बात है, ये आप समाधान कर रहे हैं, लेकिन सावधान छात्रों को ही रहना है। यहाँ पे निगेटिव मार्किंग लेके आ रहे हैं, कोई इश्यू नहीं है, आप ऑप्शन नंबर ई हटाइए, आप चार के बदले पाँच ऑप्शन डालेंगे और पांचवा ऑप्शन भी ऐसा होता है कि हाँ या ना का है ऑप्शन और उसमें भी फिर एक निगेटिव मार्किंग डाल रहे हैं, यानी कि निगेटिव मार्किंग उसमें भी डाल रहे हैं, तो ये तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। अब जो छात्रों के सवाल उठकर आ रहे हैं, यहाँ पे मैं आपको कुछ प्रश्न दिखलाना चाहूँगा। वैसे तो बहुत ही अपशब्द लिखे गए थे, मैं कुछ कट करके लाया हूँ यहाँ से, जो कि सोशल मीडिया पे ये सारी चीज़ें बातें पूछी जा रही हैं कि पूछा जा रहा है कि अध्यक्ष महोदय से कि ये कौन तय करेगा कि प्रश्न कठिन है या आसान। तो आयोग का कहना है कि ये आयोग तय करेगी। तो भैया आयोग ही यहाँ पे बोल रहा है कि हम प्रश्न तैयार कर रहे हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये भी उन्होंने बोला है कि हम जो प्रिंटिंग होगी, यानी कि क्वेश्चन की प्रिंटिंग होगी, वो सेंटर्स के आसपास के क्षेत्रों में ही होगी, मतलब या फिर सेंटर्स पे भी हो सकती है आपकी। क्वेश्चन तैयार करके आपके रहेंगे, है ना, और प्रश्न पत्र लीक ना हो उसको लेकर जो प्रिंटिंग की बात कही है इन्होंने, वो आ, बोली है कि हम सेंटर्स पे अवेलेबल करवाएँगे। तो ये एक अच्छा कदम है, है ना, ये बहुत ही अच्छा कदम है कि आप वो जो आप क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन पेपर होंगे, वो प्रिंट वहीं करवाएँगे। इससे ज़्यादा क्या होगा कि क्वेश्चन पेपर लीक होने की संभावनाएं बहुत कम होगी। लेकिन ऐसा जो है ना, यूपी ट्रिपल एस सी जो है एग्जाम कंडक्ट करवा रही थी, तो ऐसा वहाँ पे भी हुआ था कि वो प्रश्न पत्र जो है लीक हुए थे। तो उसका कोई भी सिक्योरिटी को लेकर यहाँ पे बातें नहीं रखी जा सकती कि कहाँ पे प्रश्न सिक्योर है, कहाँ पे नहीं सिक्योर है, ये तो बातें नहीं कही जा सकती हैं। विश्वास किसी का नहीं हो सकता आज की डेट में, कोई भी बिक सकता है, है ना, और बिकते भी हैं लोग, है ना, ऐसे लोग हैं। अभी आप लोगों ने बिहार में सिपाही भर्ती को लेकर ही देखा होगा, जो मद्य निषेध उत्पादन विभाग की भर्ती निकाली गई थी, इस भी, इसमें क्वेश्चन पेपर सेट किए गए और जो सेट किया गया क्वेश्चन है वो बहुत जगह वायरल हो चुका था, बहुत जगह लोगों के पास पहुंच चुका था। लेकिन आयोग का कहना है कि हम लोग साफ सुथरे ढंग से मद्य निषेध छिहत्तर पदों का वैकेंसी लिए हैं। आयोग तो अपना सफाई दे के निकल जाता है, लेकिन दिक्कतें वहाँ पे छात्रों को होती है, वो छात्र जो कि पढ़ने वाले होते हैं। फिलहाल यहाँ पे बात हो रही है बीपीएससी की, तो इस पे ही चर्चा करेंगे कि कौन तय करेगा कि यहाँ प्रश्न कठिन है या आसान। जो प्रश्न किसी छात्र के लिए कठिन हो सकता है और हो सकता है कि वही आसान सा प्रश्न किसी के लिए आसान हो जाए और आसान प्रश्न कठिन हो जाए, तो ये वाइस वर्सा यहाँ पे बातें रखी गई हैं। तो समझने का प्रयास कीजिएगा आप लोग यहाँ पे कि ये तय करेगा आयोग, और आयोग का कहना है कि कठिन प्रश्नों के आगे चिन्ह लगाया जाएगा। ये प्रश्न कठिन है, है ना, मतलब कि इसके जो मार्क्स होंगे वो दो नंबर होंगे, ढाई नंबर हो सकते हैं या तीन नंबर भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ये डिसाइडेबल अभी नहीं है, ठीक है। कठिन प्रश्न हल करने पर ज़्यादा मार्क्स मिलेगा, ठीक है, तो ये बातें हो गई। साथ ही परीक्षा में अब निगेटिव मार्किंग होगी, तो निगेटिव मार्किंग का यहाँ पे हल निकालिए, आप निगेटिव मार्किंग लेकर आइए, है ना, तो प्रश्न में बदलाव कीजिए, जहाँ पे ऑप्शन नंबर ई को हटाए जाने की बात भी छात्रों ने रखी है। छात्रों के भविष्य के साथ ये खिलवाड़ होगा अगर ऑप्शन नंबर ई भी रहेगा और निगेटिव मार्किंग भी रहेगा, तो यहाँ पे तो दिक्कत हो जाएगी, फिर आंदोलन उठेगा, फिर आप कहेंगे कि ठीक है हम अपने नियम से पीछे हटते हैं। बहुत सारी बातें यहाँ पे हो रही हैं और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं जो कि मैं इसको पढ़ना नहीं चाहता हूँ यहाँ पे, ये सोशल मीडिया पे सारी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। लेकिन आपको मैं यहाँ पे जो खबरें थी, ये खबरें आप लोगों तक पहुँचाने का एक छोटा सा प्रयास किया है इस वीडियो के माध्यम से। आप इन खबरों को जो है सोशल मीडिया के अलावा जो है न्यूज़ मीडिया पे भी जाके सारी चीज़ें देख सकते हैं, है ना। ये सारा अपडेट जो है आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। ये एबीपी का ऑफिशियल वेब पेज है जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये प्रश्न पूछा गया कि क्या डेढ़ सौ अंक के बजाय अब 200 अंक का प्रश्न होगा, तो ये चीज़ें हैं। यहाँ पे अतुल प्रसाद जी ने कहा है, एक बड़ी जानकारी दी है कि हम यहाँ पे जो क्वेश्चन सेट करने जा रहे हैं वो क्वेश्चन डेढ़ सौ अंकों का ही होगा, डेढ़ सौ प्रश्न ही होंगे, लेकिन उसमें जो कठिन प्रश्न होंगे उसके मार्क्स आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, है ना। तो जो भी इनका कहना है कि विद्यार्थी अंदाज में तीर लगाते थे वो सफल नहीं हो सकेंगे, इसको लेकर विभाग की ओर से गुरुवार की घोषणा की गई और मुख्यालय के आयोजित संवाददाता सम्मेलन में ये बीपीएससी अध्यक्ष जी ने, अतुल प्रसाद जी ने ये जानकारी दी है। तो इसका क्या बदलाव और अड़सठवीं बीपीएससी पे देखने को मिलेगा, तो नहीं, आपको बता दें कि इसका जो बदलाव है ये अभी प्रोजेक्ट मैनेजर का एग्जाम एग्जाम होने वाला है पीटी का, उस पर आपको पहले देखने को मिल सकता है, जहां तक ये खबरें आ रही हैं, है ना। तो नए बदलाव आपको मिलेंगे देखने को, लेकिन इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करना होता है आयोग को, और आयोग जो है इसका एक नोटिफिकेशन जारी करे ताकि सारी चीज़ें जो है यहाँ पे साफ-साफ क्लियर हो जाए और क्या बदलाव है क्या नहीं है इसको जानने के बाद ही छात्र इसके ऊपर प्रतिक्रिया करेंगे। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।